नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्तियश इस पर्टिकुलर वीडियो में दोस्तों हम पजल सॉल्विंग डिसकस करने वाले हैं लॉजिकल रिजनिंग का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है बहुत सारे लोगों प्रॉब्लम होती है वीडियो को लास तक देखीगा एक ही वीडियो में कम्प्लीट पजल सॉल्विंग डिसकस करने वाले हैं वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है लेकिन एक बार देख करके खदम करो यह टेंशन हमेशा के लिए आपकी लाइफ से चली जाएगी बहुत इंपॉर्टेंट है आप किसी भी एक्जाम का नाम ले करते हैं डेफिनिटली मिनिमम एक कोश्चन तो आपको मिलेगा प्लेस्मेंट पॉइंट ऑग्यू से बात करें आप किसी भी आईटी कंपनी का नाम ले लीजिए या किसी भी जॉब गिविंग प्लाटफॉर्म का नाम ले लीजिए जहां पर लॉजिकल रिजिदिंग से ल करके हम इन डीटेल सारे टाइप को देखने वाले हैं तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों इसी सिक्वेंस में कुश्चन सॉल्व करने वाले तो सबसे बहले नंबर पजल्स पर हम कुश्चन देखते हैं देखिए नंबर पजल्स के कुश्चन अगर आपको सही करने है तो तो 1 से लेकर के 50 तक के at least squares आपको याद होने चाहिए 1 से लेकर के 100 तक display कि अगर 100 तक याद कर सकते तो बहुत अच्छी बात है but at least 50 तक आपको याद होने चाहिए और 1 से लेकर 20 तक के cubes आपको याद होने चाहिए ये भी values मैंने यहाँ पर डिस्प्ले कर दिए पहला सवाल आपके स्क्रीन पर देख रहा है अगर आप यहाँ पर गौर से देखे अगर मैं horizontally इनको numbers treat करूँ 36,49,64 आपको यह बताना है question mark की जगे क्या आएगा अगर मैं इसको horizontally consider करता हूँ तो यह 36 हो गया, यह 49 हो गया यह 64 हो गया और यहाँ पर कुछ तो आने वाला है तो भाई अगर मैं गौर से देखूँ squares तो मेरे को 36,49,64 दिख रहा है तो यह 81 होना चाहिए question mark की जगे मेरा 1 आना चाहिए basically यह 6 का square लिखा है यह 7 का square लिखा है यह 8 का square लिखा है and this is nothing but 9 का square question mark की जगे 1 आना चाहिए option A is the correct answer आपको पूरा solution यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है तो अगर जो मैं बोल रहा हूँ वो आपको समझ नहीं आ रहा है तो आप एक बार इसको read along भी कर सकते हैं चलिए भाई effort पसंद आ रहा तो like करेगा अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर है भाई again question mark की जगे क्या आएगा यह आपको बताना है number puzzles का ही question है भाई देखिया again मैं एक काम करता हूँ horizontally इनको numbers treat करके देखता हूँ तो 123 है 214 है और 56- है भाई अब यह मझे कोई भी ऐसे popular numbers नहीं समझ आ रहे हैं 125 दूसरा number क्या बन जाएगा 216 भाई यह जाने पहचाने से number लग रहे हैं भाई तीसरा number क्या बन जाएगा 34- तो अगर आपने एक से लेके 20 तक cubes याद किये होंगे तो आपको दिख रहा है 125-216 तो यह 343 आना चाहिए कायदे से तो इस नथिग बट 5 का cube this is nothing but 6 का cube and ideally it should be 7 का cube which is 343 कोई option है क्या 3 question mark की जगे yes, option B is the correct answer question mark की जगे हमारा 3 आना चाहिए again आपको पूरा printed solution में provide कर रहा हूँ एक बार go through कर लीजेगा भाई अगला सवाल आपकी screen पर है भाई एक बार देखते हैं जल्दी से अब यहाँ पर आप देखें बहुत सारे sectors हैं और हर एक sector को 3-3 part में divide किया हुआ है चीक है भाई तो अगर मैं एक particular sector के parts को observe करूँ तो यहाँ पर 6,2 और 4 है तो मैं अगर एक काम करता हूँ 6 और 2 का multiply कर देता हूँ तो यह हो गया मेरा 6 दूनी 12 और 6 और 2 को add कर देता हूँ जिनको multiply किया है उनी को add कर देता हूँ अब 12 और 8 को आपस में subtract कर देता हूँ जो result है उनको आपस में subtract कर देता हूँ तो मुझे kind of central term मिल रहा है अब यह logic मैं लगा दिया I'm not very sure यह सही है के नहीं है तो भाई कैसे verify करें एक दो किसस और देख लो इधर देख लो क्या करना है extreme terms को multiply करना है 5 into 4 20 अब एक बार multiply किया है तो इनको एक बार add भी कर दो 9 जो result आया है उनको आपस में एक बार subtract कर कर के देखो तो क्या मेरे को बीच वाले term मिल रहा है जी हाँ बिलकुल मिल रहा एक बार और try करते हैं इन दोनों को देखो बाहर के terms को multiply करो और एक बार add करो और इनको आपस में जो भी result आया है subtract करो क्या अंदर 3 आ रहा है आरे वा सर मजा आ गया भाई यहाँ पर भी आप देखो कि तो 5 into 5 होता है 25 5 plus 5 होता है 10 minus करो कि देखो 15 आ रहा है यहाँ भी देखो कि तो 4 तीया होता है 12 और 4 और 3 होता है 7 minus करो कि तो 5 आ रहा है इधर भी देखो कि 6 into 3 होता है 18 right 18 होता है और 6 में से 3 add करो कि तो 9 होगा इनको आपस में subtract करो कि तो 9 बचेगा इधर आप देखो 4 4 जा होता है 16 और 4 और 4 होता है एड इनको सब्ट्राइक करोगे तो यहां पर मैं इसा क्या नंबर रखूं कि उस नंबर का 3 से मैल्टिप्लाइ करों और उस नंबर का 3 से एड करों जो भी रिजल्ट आया उसको सब्ट्राइक करों तो यूनो मेरा 11 बनेगा ऑप्शन की तरफ अगर मैं जाओं तो क्लियर कट मुझे दिख रहा अगर में यहां पर 7 रखूंगा ना तो देखे क्या मैजिक होगा सेवन इंटू 3 हो गया 21 और 7 मैंसे 3 मैंने आड कर दिया तो बचा मेरा 10 और 21 मैंसे 10 में सब्ट्राइक करता हूं तो 11 बचता है यानी सेंटर तम आता है यानी इदर 7 रखना चाहिए option A is the correct answer to this particular question अगेन आपको detailed printed solution यहां पर देख रहा है भाई make sure इसको एक बार आप read along कर लें अब देखे तीन question किये हैं तो एक homework question करना तो बंगता है homework question आपकी screen पर है फटा-फट से जाकर कि इसको इन आटेम्ट करें and comment section में मुझे answer आपका चाहिए इस particular question का चलिए बाई number puzzles पर अच्छी खासी clarity मिली होगी अगले type पर move करते है नेक्स टाइप इस आपका missing letters puzzle बाई देखिए आगे बढ़ने से पहले यदि आपको effort पसंदा रहा हो भाई लग रहा है कि महनत कर रहे हैं आपके लिए यह perfect channel है तो इसको subscribe करके एक बैल आइकन प्रेस कर दीजिए यहां पर आपको company wise playlist मिलेंगी topic wise playlist मिलेंगी job notifications मिलेंगे बाई live streams हम conduct कर रहे हैं back to back हर एक IT company की complete placement preparation आपको मिल जाने वाली है subscribe कर रहे हैं जितनी भी वीडियो में ने upload की हैं जाकर के एक बार देख लें missing letter puzzles को देखिए बाई आपको इस ट familiar नहीं होते हैं तो यार अगर हम letters को numbers में convert करते हैं तो हमारे लिए काम आसान हो जाएगा sir letters को numbers में convert क्यों करना है क्योंकि हम numbers के साथ familiar होते हैं sir convert कैसे करेंगे भाई A को 1 मान लो B को 2 मान लो C को 3 मान लो D को 4 मान लो E को 5 मान लो and so on so forth तो इस तरीके से हम forward mapping कर देंगे A से लिके Z तक 1 से लिके 26 तक numbers देंगे अब sir सवाल यह उठा है कि sir क्या मैं copy में यह बनाऊंगा पूरा time बहुत कम मिलता है तो भाई बनाने का तो time नहीं मिलेगा एक तरीका क्या होता है इसको याद करने का sir मैं एजोटी से इसको याद कर लू भाई एजोटी मतलब E मतलब 5 होता है J मतलब 10 O मतलब 15 T मतलब 20 Y मतलब आपका 25 अब किसी ने पूछ ले sir X की value क्या है तो आपने देख लिया T और Y के बीच में X आएगा तो आपको लोग T U V W X आपको लोग T U V W X तो यह 20 यह 21 22 23 24 आप यहाँ पर X की value 24 आगी इस तरीके से सर अगेन यह time taking process क्या आप इसको और short कर सकते हो जी हाँ मैं आपको एक section दिखाने वाला हूँ और रिकॉर्ड कर चुका हूँ हर एक letter के corresponding जो number है ना आप आप बंद करके बता दो किसी ने आप से पूछ लिया M मतलब क्या आप बोल दो क 17 किसी ने आप से बूल दिया T मतलब क्या आप बोल दो कर 20 किसी ने आप से बुल दिया W मतलब क्या आप बोल दो 23 बिना देखे तुरंट answer निकालोगे तो उस video segment को देखते हैं उसके बात कहानी को आगे बढ़ाते हैं कैसे याद रखना है देखिए छोटा सा आप बस एक request ह आप से एसे ले करके E तक तो आप याद ही रख लेंगे बंग से लेके 5 तक बहुत मजा आने वाला है अगले 5 मिट बहुत important होने वाले वीडियो को 20 से मत छोड़ेगा like बटन पहले दबा दीजे A मतलब 1, B मतलब 2, C मतलब 3, D मतलब 4, E मतलब 5 तो आपको याद होई मतलब F को मैं क्या लिख सकता हूँ F for fix fix 6 ऐसे याद रख लेगे वाई fix 6 तो F से 6 हो गया जी group of 7 countries आपने नाम सुनाओको 7 countries United States वगेरा यह 7 countries का group होता है तो G7 G मतलब group of 7 countries H को आप देखो H का structure अगर मैं H की इनो roof बना दूँ और ceiling बना दूँ तो क्या यह 8 जैसा नहीं देख रागर आप ध्यान से देखो कि देखो यह 8 बन गया तो H का जो structure है वो 8 जैसा देखता है तो ऐसे ध्यान रख लो भई I know I को हिंदी में क्या बूल देता हूँ No तो मैं I know I know से आप याद रख सकते देखो जे और के को कैसे याद रख सकते हैं जे मतलब जम्मू के मतलब कश्मीर जम्मू एंड कश्मीर में 10-11 गोलियां रोज चलती है इस तरीके से आप याद रख सकते हैं बही हलाकि चलनी नहीं चाहिए बड़ क्या कर सकते है वह unfortunate है जम्मू बही आपका साथ छोड़ दे आपके यसर आपके साथ ही है तो मैं तेरा मैं तेरा मैं तेरा मैं आपके साथ हूँ एन मतलब क्या होता है नहा नünित नहा नहा चाहते है लड़की प्रपोज नहीं करेगी दो en14 से आप याद रख सकते हो en14,schaudhah फरवरी को en नहाद नहा निक महिने तक के बच्चों को प्रिंस में को कैसे याद रखेंगे सर वी मतलब कुन 16 साल की प्रिंस इसने 17 साल की Queen से शादी कर ले, T को कैसे याद रखेंगे भाई, T20 मैचे ज आपने बहुत popular सुनेंगा, IPL वगरा होते रहते हैं, तो T20 से याद रखेंगे, U21, 21 को हिंदी में क्या बोलते हैं, 21, 23, 21, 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 वी ऐसे लिखा है लेकिन इसको प्रणाउस में वी की तरह भी कर सकता हूँ, वी मतलब हम, हम दो, हमारे दो, तो वी 22 हो गया, भाईया देखो, आप लोग बहुत महनत करते हो, लेकिन थोड़ा रेस्ट करना भी जरूरी है, तो कभी भी वर्क, डवलू मतलब वर्क कभी भी 24 घंटे नहीं करना चाहिए, चाहो तो 23 घंटे काम कर लो, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दिन भर वर्क मत करो, पूरे 24 घंटे वर्क मत करो, डवलू मतलब 23, डवलू मतलब 23 है ना, जजबात को काबू में रखकर अपने कदम पीछे हटा लें और अपनी जिंदगी को एक नई दिशा की तरफ मोड़ने की कोशिश करें वाई 25 कैसे यार रखी है वाई मतलब आपके यस सर हो गए यस सर की 25 गल्फरेंट से वाई इमेजिनरी गल्फरेंट से रियलिस्टिक में ऐसा कुछ भी नहीं है यह सर की 25 गल्फरेंट से वाई 25 से याद रख सकते हैं अगर आप द्यान से आपज़र्व करो, I&C को अबज़र्व करो अगर मैं I++N++C कर दूँ सर किस टर्म्स में letter to numbers के मेपिंग के टर्म्स में तो I मतलब क्या होता है? I know, N मतलब 14 फर्वरी को नहां दोकर निकलना चाहिए इकसी मतलब 3, अगर मैं इन तीनों को add कर दूँ, तो यह हो गया 23 और 3, 26 निकल करके आ रहा है आपका total, सर 26 का मैं क्या हूँ क्या, अगर आप left और right hand side को multiply कर दोगे, तो यह भी मेरा 26 बन रहा है, यानि summation का result और multiplication का result मेरा same आ रहा है, क्या हर case में आ रहा है भई, ORS 15 से 18 19 महीने तक के बढ़ चोगो, ORS पिलाओ तो R मतलब 18 हो गया, G मतलब group of 7 countries, तो यह आपका total 42 निकल के आ गया, और अगर मैं 6 into 7 करूँ, तो भी मेरा 42 ही आ रहा है, है ना, अब DOM को एक बार चेक करता हूँ, D plus O plus M को एक बार चेक करता हूँ, D मतलब 4, O मतलब अगें, ORS से याद रखेंगे 15, M मतलब क्या, मैं 13, मैं 13, 15, और यह होगे आपका 19, 21, 22, यह आपका 32 यहाँ पर total submission कर रहा हूँ, और 8 into 4 कर रहा हूँ, तो again this is coming out to be 32, एक केस और बच्चा, एक बार जल्दी से चेक कर लेते हैं, S plus U plus I देख लेते हैं जल्दी से, S का मतलब क्या होता है बई, ORS, 19, U give me, 21, 21, I, मतलब 9 हो गया, तो यह मेरा 49 निकल कर के आ रहा है, यहाँ पर भी अगर आप देखोगे, तो 7 into 7 कितना आ रहा है, 49, यह नि लॉजिक तो clear है, इन तीनों का summation करेंगे, तो multiplication के बराबर आना चाहिए, यहाँ पर 8 into 2 कितना होता है, 16 होता है, तो A plus B plus question mark की जगे जो भी आएगा, उसका summation मेरा कितना होना चाहिए, 16 के बराबर होना चाहिए, A मतलब 1, D मतलब 4, question mark की जगे क्या आना चाहिए, 16 बन चाहिए, question mark की जगे, गर मैं 11 रख दूँ, तो 11 और 12 और 4, 16 आना चाहिए, तो कुल मिला के question mark की जगे मेरा 11 आना चाहिए, यानि 11 वाला letter आना चाहिए, अब Jammu and Kashmir में 10, 11 गोलियां रोट चलती है, तो Jammu मतलब 10, Kashmir मतलब 11, तो 11 मतलब क्या, K for Kashmir, 11 मतलब K for Kashmir, आपका correct answer will be K, ये total आपका A, B, K बनेगा, option C is the correct answer, पूरा printed solution आपको मिल रहा है, देखे कितने जल्दी हमने solve कर लिया, अगर हमको mapping याद है, तो जल्दी से आप लोग mapping याद कर लिजेगा, लाइक भी करते जाएं वीडियो को, अगला सवाल आपकी screen पर देख रहा है, देखे इस तरह एक ladder बनी हुई है, एक काम करते हैं जब भी ऐसे boxes बने हैं, तो या तो row by row जाने की कोशिश करो, या column by column, सबसे पहले तो भाई अगे letters देख करके डर लग रहा है, मैं क्या करूँगा, इनकी numbering कर दूँगा, तो A मतलब 1, G मतलब group of 7 countries, I 3, E मतलब 5, लड़की को देख के लड़के के 12 बच जाते हैं, fix 6, D मतलब 4, group of 7 countries, अगर मैं row by row देखूं तो ये 1 है, 7 और 9 को add करूँगा, तो 16 बचेगा, इधर देखते हैं भाई, 3 प्लस 5 प्लस 12 करूँगा, तो 20 बचेगा, अब 1, 16 and 20, अगला number क्या आएगा, मुझे SH क विशम मत क्या pattern establish करूँ, तो row by तो काम चल नहीं रहा है, एक काम करता हूँ, column by column जाने की कोशिश करता हूँ, column by column देखते कुछ दाल गल रही है, तो column by column अगर मैं सम करूँ, 1 प्लस 7 प्लस 3 प्लस 6 का सम करूँ, तो योगे 6, 39, 10, total 17 आ गया, यहां पर, इधर देखता 9, 5 और 4 इस column का सम करूँगा, तो 9 प्लस 5 प्लस 4 कितना होगा, 5 और 4, 9, 12, 18, यहां पर summation 18 आ रहा है, इस column का summation करूँ, तो 12 और 7, 19, वा भाई, वा मज़ा आ गया, 17, 18, 19, यह column 20 को represent करना चाहिए, अब ऐसा कौन सा letter है, जो कि 20 को represent करता है, T20 से अपन ने याद रखा था, त मेरा काम चल जाएगा, T is the correct answer, अगीन भाई, आपको complete explanation में provide कर रहा हूँ, एक बार आप चाहूँ तो इसको read कर लीजेगा, चलिए भाई, अगले question पर move करते हैं, यह आपके लिए homework question है, विद्यारती करता है, comment section में answer करिएगा, भाई, क्या करना है, यह आपको blank space दिए, इन blank space पर इन पाचों में से कोई सा एक fit हो जाएगा, है ना, तो आपको बताना है, कौन सा fit होगा, अब आप देखकर दर रहे होगे, भाई, डरने की बात नहीं, अगर आप ध्यान सा अबदर को रहे हो, मैं थोड़ी सी hint देता हूँ, अगर आप starting की 5 grid को देखो, और last की 5 grid को WX GSM, समझ रहे हैं कि आप मेरी बात को, तो यहाँ पर अगर आप observe कर रहे हो, तो starting की 5 और आखरी की 5 grid जो है, सेम है, उसके according आप देख लिएजएगा भाई, जो भी answer आए, comment section बताई, तो जरूरी नहीं कि missing letter puzzle आईगे, तो sir मैं सबकी में number mapping कर दूँ, अगर आप इतने सार पर भी हम question कर चुके हैं, कई बार क्या होता है, इन दौनों को mix करके भी question पूछ ले जाता है, number और missing letters को mix करके भी पूछ ले जाता है, एक question उस variety का भी करा देता हूं, यहाँ पर numbers भी है, letters भी है, तो भाई, वही करू न, याद देको letters को देख कर रहे हैं, तो number में convert कर लो, M मतलब क्या, मैं 13, O, R, S से याद रखो, O मतलब 15, R मतलब 18, S मतलब 19, तो S का मतलब होगे है, मेरा 19, I know, है न, उसके बाद W मतलब 23 आपका होता है, है न, यह आपन न, convert कर लिया, अब अगर आप ध्यान से देखो, अगर मैं इसको इस तरीके से add करू, मतलब, दो equal part में divide कर है, लेफ्ट वाले को add करूँ, तो 4 प्लस 3 प्लस 6 बन रहा है, तो 7 और 6 यह मेरा 13 बन रहा है, इधर देखूँगा, अगर मैं तो 9 प्लस 2 प्लस 8, तीनों को add कर रहा हूँ, मैं 9 प्लस 2 प्लस 8 यह कितना हो गया, 9 और 2, 11 और 8 मेरा हो गया, 19, तो अगर मैं गौर से यहां भी follow किया हूँ, एक बार देखते हैं, 6 प्लस 2 प्लस 1 कितना हो गया, 6, 2, 8, 9, मेरे को 9 भी मिल गया, यानि इसका जो summation है, वो मेरा 23 बनना चाहिए, कि मेरे पास 13, 19 और 9 मिल गया, यानि यह मेरा 23 बनना चाहिए, तो 11 प्लस 8 प्लस question mark should be equal to what, it should be equal to 23, तो 11 और 8 हो गया आपका 19, तो question mark की जगे मुझे 4 रखना पड़ेगा, तब जाके मेरा 23 बनेगा, तो question mark की जगे मैं 4 रख दूँगा, कोई option match कर रहा है, क्या कोई भी option match नहीं कर रहा है, correct answer is none of these, यानि कि यहां पर मेरा 4 आना चाहिए, ultimately, because 11 प्लस 8, 9 प्लस 4 मेरा 23 हो जाता है, तो भाई, none of these भी answer कई बार निकल जाता है, तो मेरे ख्याल से आपको यहां पर clarity मिली होगी, again as usual complete printed solution आपकी screen पर है, एक बार look after करिएगा, पढ़ लीजेगा, और better आपको clarity मिल जाने वाली है, अगली category पर move करते हैं, that is logical puzzles भाई, इसमें different varieties बन सकती हैं, sorry varieties मैं आपको कराऊंगा, पहली variety म अब यहां पर आपसे पूचाए, question mark की जगे क्या आएगा, और चार options आपकी screen पर हैं, देखिए अब यहां पर कितने dots हैं, total 0 dot है, इधर पर कितने dots हैं, total 3 है, 2 और 1, 3, इधर पर 2 dot है मेरी, इधर पर total देखूं तो मैं 1, 2, 3, 4, 5 dot है, इधर देखूं तो 3 और 1, 4 dot है, देखूं, तो 6 dot है, अब इधर का तो कुछ पता भी नहीं है, अगर मैं एक चीज़ observe कर पा रहा हूँ, अगर मैं 2, 2 का group बना दूँ, तो 0 और 3 के बीच में 3 का अनतर होता है, 5 और 2 के बीच में भी again 3 का अनतर होता है, 4 और 7 के बीच में भी again 3 का अनतर होता है, इनका मैं difference दे रहा हूं, है न, 0 और 3 का difference 3, 2 और 5 का difference 3, 4 और 7 का difference 3, तो यहाँ पर भी difference मीरा 3 का आना चाहिए, तो अगर मैं यहाँ पर 9 रख दूँं, तो मीरा जो difference है total 3 का निकल करके आ जाएगा, 9 रखने के लिए मेरे को क्या करना पड़ेगा यहाँ पर, 9 रखने के लिए मेरे को यहाँ पर 3 dot और add करने बढ़ेगी, क्योंकि 6 तो already है, तो मेरा correct answer हो जाएगा, option B, what am I supposed to do, I am supposed to add 3 dots in this particular case, correct answer आपको option B आगे, again printed solution आपको मिल रहा है, effort पसंदा रहा हो तो भाई like करें, अगली category पर move करतें, logical reasoning में ही एक sub category है भाई, इस type का सवाल आपको कई वार देखने को मिलेगा भाई, कुछ dots के pattern दियें, आपसे पूछा गया है भाई, यहाँ पर क्या आने वाला है, अगर आप closely observe करें, तो आप यहाँ पर देखेंगे, कि यह मेरा एक triangle बन रहा है, यानि three sides का एक figure बन रहा है, अगर मैं dots को add on कर दूँ, यहाँ पर अगर मैं देखूँँगा, तो मेरा एक four side का figure बन रहा है, which is a rectangle, अगर मैं यहाँ पर observe करूँ, तो यह एक side, यह दो side, यह तीन side, यह चार side और यह पाँच भी side, pentagon बन रहा है, five side का figure बन रहा है, अगर इदर मैं observe करूँ तो पहली side, दूसरी side, तीसरी side, चौती side, पाचवी side, छटी side, six side का figure बन रहा है, और यहाँ पर observe करूँ तो पहली side, दूसरी side, तीसरी side, चौती side, पाचवी side, छटी side और यह पूरा एक ही हो जाएगा, साथवी साइट, सेवन साइट का मेरा यहाँ पर फिगर बन रहा है, तो यह डेफिनेटली आपका एट साइट का फिगर बनना चाहिए, वकॉस 3, 4, 5, 6, 7, 8 इस तरहे का पैटन बनेगा, आपको आप्शन दे रखें, अगर आप आप आप्शन को क्लोसली अब्जर्व करो, त साइट का फिगर दिख रहा है, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, एट साइड़ फिगर आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, तो ऑप्शन एफ इस दा करेक्ट आंसर, सरी लॉजिक आपको क्लिक कैसे कर रहे हैं, देखिए, मैं आपको डिफरेंट डिफर पर हम मूव करते हैं, आपको यहाँ पर तीन वेइंग स्केल्स दिये हुए हैं, और यह फिलाल लेवल पर हैं, बीच में हैं, वही किसी भी तरफ यूनो पड़्डा जो है वो जो जोक नहीं रहा है, आपको यहाँ पर यह हैमर दिया हुआ है, यह आपको एक से दिया हुआ कर सकता हूँ, माल लेता हूँ हैमर का वेट है, माल लेता हूँ एकस का वेट ए है और माल लेता हूँ बैट का वेट भी है, अब यहाँ पर लेफ्ट हैंड में देखूंगा, तो यह मेरे 3H वेट हो जाएगा इधर पर और इधर पर B वेट हो जाएगा, तो एक तो यह 2a हैं, 2x हैं मेरे पास and that will be equal to what? 3 bet, 3 bet के बराबर आपका यहाँ पर आने वाला है, 3 bet plus something obviously because यह आपका नहीं पता, तो यहाँ से आपको 3 equations दे रखें, 3 variable दे रखें, solve करके आप you know a, b और h की value निकाल करके आप determine कर सकते हो कि यहाँ पर क्या रखना है, but again यहाँ बहुत time taking process है, इस से बेतर मैं आपको solution बताता हूँ, देखिए भाई, मैं assume कर लिता हूँ, थोड़ी देर के लिए, कि जो hammer है ना वो 1 kg का है, assume कर लिया, 1 kg का hammer है, तो यह 1 kg, यह 1 kg, यह 1 kg, इन तीनों को add करूँगा, तो left hand side में मेरे पास 3 kg आने वाला है, अब left hand side में 3 kg है, तो right hand side मैं भी balance करने के लिए 3 kg होना चाहिए, मलब जो bat का weight है, वो मेरा 3 kg निकल करके आ गया, is it clear to you, अच्छा, अब यह bat का weight 3 kg है, तो यह भी 3 kg, यह भी 3 kg, यहां left hand side में 6 kg मेरा आ गया total, तो right hand side में मेरे को 6 kg बनाना पड़ेगा, अब मेरे पास right hand side में एक hammer है, जो कि already 1 kg का है, म पूरी कहानी मेरी clear हो गई, अब इदर देखो भई, 2x रखे हैं, 5 और 5 kg के, तो 10 kg होगे है, left hand side में, right hand side में 3 bat रखे हैं, तो हर एक bat का weight 3 kg है, यानि right hand side में 3 plus 3 plus 3, 9 kg रखा है, balance को weight करने के लिए, यहां भी 10 kg बनाना पड़ेगा, मतलब 1 kg मुझे अलग से add करना पड़ेग कौन सा ऐसा instrument है, जो 1 kg का है अगर मैं एक hammer रख दूँगा, तो मेरा काम चल जाएगा, तो यहां पर एक मेरे को hammer रखना पड़ेगा, और यही पूछा था आपको क्या रखना पड़ेगा, correct answer is option A, clarity मिल रही है एक बार explanation पढ़िएगा, और साथ में एक homework question भी करिएगा, अग this is nothing but adapter, तो आप से वही चीज़ पूछिए बाई, bottom scale को balance out करने के लिए यहां पर आपको क्या रखना है, तीनों में से कोई एक answer होगा, comment section में आप, you know, मिलको answer बताइए, चलिए बाई, मुम्मीद करता हूँ, logical puzzles पर आपको अच्छी कासी clarity मिली होगी, अभी तक कोई भी doubt हो session में comment section में बिंदास हो करके पूछेगा, अगली category पर move करते है, playing cards puzzle पर, playing cards puzzle solve करने से बिले थोड़ा सा cards का knowledge होना चाहिए, total 52 playing cards होते है, 4 suits में divide होते है, हर suit में 3-3 card होते है, देखे suit मतलब क्या, एक होता है आपका काले पान का suit, जिसको हम spade बोलते है, एक होता है लाल पान आप language youse करते हो, हिन के लिए, है ना अब ये दौनों जो होते हीए, ये black cards होते है, तो 13 ये हो गए, 13 ये हो गए, 26 black card हो गए, ये दोनों red card होते हैं, तो 13 ये हो गए, 36 आपके total red card होते है, इसको में बोल देता हूँ गुलाम, इंगलिश में इसको बोलते है, Jack है ना, इसको नेव भी बोलते हैं इंगलिश में, गुलाम का मतलब होता है नेव, इसकी नियुमेरिक वैली होती है 11, इसको बोलते हैं बेगम हिंदी में, इंगलिश में बोलते हैं क्वीन, इसकी नियुमेरिक वैली होती है 12, और इसको बोलते हैं किंग, किंग का मतलब क्या होता है यहाँ हमकर बातच्या बोलते हैं इन्दी में इसकी Numeric value होती है, 13 अब यहां पर आप एक चीज़ समझगा इसका इक कार्ड पर आपको A लिखा होता है इसको इक काड में इंग्लेश में बोलते हैं A इनको बोलते है फफेस कार्ड Bhatt ये जो कार्ड होते हैं जे, क्यू, और के, इनको हम बोलते हैं face cards, अच्छा आप एक चीज और मैं आप से यहाँ पर पूछना चाहता हूँ, अगर कोई मेरे से बोले कि अगर मैं king मैं one add कर दूँ, तो आप बोलोगे sir king मसलब 13, 13 मैं one add करूँगा तो मेरा 14 आना चाहिए, जी नहीं, card के definition में 14 नहीं आएगा, one ही आने वाला है, नहीं समझे क्या, देखे बाई, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, then jack, then queen, then king, यानि 11, 12, 13, 13 के बाद वापस से one से start करना है, फिर one, two, three, four, up till up till 13, फिर one, two, three, four, up till, up till 13, इस तरह की हमारी गिंती जो है वो चलने वाली, यह concept आपको question solve करने में बहुत जादा help करेगा, पहला सवल आपकी screen पर है भाई, आपको बहुत सारे cards दी है, इनके बीच में कुछ ना कुछ pattern बन रहा होगा, वो recognize करना, question mark में क्या आने वाला है, आपको बताने है, पहली चीज़ तो, यहाँ पर दो चीज़े होती है, card पर क्या number आने वाला है, plus क्या symbol आने वाला है, दौनों आपको बताने होते है, अब यहाँ पर आप coincidentally देखो, सारे cards पर symbol जो है, वो same है, that is club, तो option D तो मैं वैसे reject कर दूँगा, यह बोल रहा है, five of hearts hearts तो नहीं आएगा, यह सारे की सारे club है, तो भई, club ही आने वाला है, a, b, c, तीनों जोड़ा, वो club बोल रहा है, अब या तो 9 आएगा, या तो jack आएगा, या तो 3 आएगा, या आपको determine करना है, अच्छा, अगर हम ध्यान से देखें, तो पहली और आखरी रोग को add करना 4 प्लस 7, कितना होता है, 11 होता है, इधर देखो भई, 6 और 8, 6 प्लस 8, 14 होता है, इधर देखो भई, जे मतलब 11, ए मतलब 1, 11 प्लस 1, 12 होता है, चलिए, very good, इधर देखना भई, 2 और 3, add करना, 2 प्लस 3 is equal to 5, देखना भी magic होगा, 5 और 4, add करना, 5 प्लस 4 is equal to 9, एक काम करते है इन सभी मैंसे 2 को सब्ट्राक्ट कर देते हैं, 11 मैंसे 2 माइनस किया, तो मेरे पास 9 बचा कुल में ला करके, है ना, 14 मैंसे 2 माइनस किया, तो 12 बचा मेरे पास, यहां 9 बचा, यहां 12 बचा, 12 मैंसे 2 सब्ट्राक किया, तो यहां पे 10 बचा मेरे पास, 5 मैंसे 2 सब्ट्राक क यहां पर 10 बचा सेंटर रो में भी 10 है, यहां 3 बचा सेंटर रो मैं भी 7 है, यहां 7 बचा सेंटर रो में भी 7 है तो basically क्या किया है टॉप और बॉटम रोस को ऐड करके टू सब्ट्रैक्क करने पर सेंटर रो मिल रही है। अगर इसी लॉजिक को मैं यहाँ पर follow करूँ मैं यहाँ पर क्या रख दूँ ऐसा कि इन दोनों को add करके 2 subtract करो तो काम बन जाएगा 2 subtract करने पर 8 आना चाहिए तो बिना 2 subtract के 10 आना चाहिए वेकिस 10 में से 2 subtract करोगे तो 8 आएगा तो अगर मैं 1 में 9 को add कर दूँ ए मतलब 1 तो अगर मैं 9 प्लस 1 कर दूँगा तो 10 आ जाएगा और इस 10 में से 2 subtract करूँ तो मेरे को center वाला मिल जाएगा यानि 9 यहाँ पर होना चाहिए option A दे रखा है 9 of clubs is the correct answer पूरा printed solution आपको provide मैं यहाँ पर कर दे रहा हूँ with practice और जादा clarity होगी अगले question पर move करते हैं भाई subscribe नहीं किया हो और session को like नहीं किया हो तो भाई कर दीजिएगा ठीक है आगे बड़ते अब यहाँ पर कहानी में आएगा twist twist क्या आएगा यहाँ पर color भी अलग-अलग है तो आपको number प्लस suit किस color का है किस pattern का है वो भी आपको यहाँ पर बताना पड़ेगा तो भाई क्या कर सकते है अगर आप ध्यान से options को देखो पहला option दे रखा spade, दूसरा heart, तीसरा club, चौथा diamond भाई अब यह महा विवक्कूफी करदी question बनाने वाले ने चार अलग-अलग suits आपको दे दिए तो अगर आपकी बल सूट भी identify कर लोगे तो number identify करने की ज़रूरत नहीं है कि चार अलग-अलग suit है अपने आप answer आपका निकल किया जाएगा तो अगर मैं थोड़ा साप सीडी खेल लूँ, अगर मैं इस तरीके से चल लूँ, कैसे? ऐसे चल लूँ, देखेगा भाई, अगर मैं ऐसे चल लूँ थोड़ी देर के लिए, तो मेरा काम बन जाएगा, देखो भाई, लाल पान, चड़ी, इट, काला पान, लाल पान, चड दोबार हो गया के यहां पर स्पेड आएगा गें वेरी शोर जैक की आना पड़ेगा आप्शन यह रैट याइट अंसर में निकाल शेख पर दुबार हाँ लाल पां चिडी इट कालापान, लालपान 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 चिडी इट कालापान, इस तरह का pattern चल रहा है, बहुत famous pattern है, बहुत सारे questions cards के आपके इस pattern पर solve हो जाएंगे, तब 5 है ये 9 है डिफरेंस कितने का है 4 का ये 9 है ये 13 है डिफरेंस कितने का है 4 का सर ये 13 है और ये 4 है again difference 4 का होगा because 13 के बाद 1 आएगा 2 आएगा then 3 आएगा then 4 आएगा यहा तो नहीं चलूँगा लेकिन अगर आप ध्यान दो 12 वाना चाहिए 12 मेरे को यह दिख रहा है 12 मेरे को यह दिख रहा है तो अगर मैं यहाँ पर ऐसा जिग-जग बना दूँ सांप सीडी टाइप ही तो मेरा काम चल जाएगा यूँ खूम के बना दू तो भाई 8 मैं से 4 पारआट करो तो बही बारा आएगा बारा के बाद 15 इस स्किप करो 3 तीन के बाद 15 7 के बाद 15 सब्imal न dönthemia के पांच के बाद शैशन सब्सक्राइब बच्चों कहिंद सब्सक्राइब क्याइब एक बार इंवैब्द कर दो सब्सक्सक्राइब पढ़ दीजेगा, एक homework question भी आप करिएगा, अगें चार options दी, आप यहाँ पर देखिए, clubs दो बार दे दिया, तो सिर्फ आप किवल और किवल, shade या suit identify करके answer नहीं निकाल सकते हो, हो सकता है, आप सबसे पहले suit identify कर लो, अगर suit speed आया तो तो आख बंद करके A लगा दोगे, अ उसके बाद हम numbers पर focus करेंगे, कि suit में किवल 4 options है, numbers में 13 options है हमारे पास, तो पहले 4 option वाले को deal करेंगे, फिर 13 option वाले को deal करेंगे, मेरे खाल से आपको playing card puzzle पर भी अच्छी खासे clarity मिल गई होगी, अब जब clarity मिल ही गई है, तो अगली category पर move करते हैं, अगली category है clock puzzles, भाई, clock puzzles में दो category बनती है, एक होता analog clock, इस तरीके की clock आती है, एक आती है अपके digital clock, दौना पर मैं आपको questions कराने वाले हों बई, क्या बोला है, where should the missing hour end point to, जो hour का घंता है, ये छोटा वाला जो कांटा है, वो कहां पर point करना चाहिए, इस particular watch में, अब आपको यहां पर ध्यान से देखेंगे, आपको चार options भी दे रखेंगे, ये जो है घड़ी के साब से 12 होता है, 1 होता है, 2 होता है, 3 होता है, 4 होता है, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, ये तो आपको पता है, तो ये एक पर point कर रहा है, ये आपका दो पर point कर रहा है, इदर अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो ये तीन पर पॉइंट कर रहा है अगर आप इदर ध्यान से देखेंगे तो यह 4 पर पॉइंट कर रहा है यह मेरा 5 पर पॉइंट कर रहा है अगर आप इदर ध्यान से देखेंगे तो यह मेरा 2 पर पॉइंट कर रहा है और यह मेरा 9 पर पॉइंट कर रहा है एक काम करते हैं इनको 1-2 मिला करके हो गया là 3 2-3 मिला करके मीरा हो गया 5 4-5 मिला के मीरा हो गया 9 9-2 मिला करके मीरा हो गया 11 अगर मैं घड़ी- है इन गहले मेंує lle ग्लॉकवाइس पैटर्न मान करके चलू तो पहले नम्मर क्या आ रहाएं मैरे नosing दूसरा आ रहे है फाइब तीसरा मिसिंग है चोथा आ रहे है नाइन और पांच वा आ रहा है इलेवन यह मैं summation की बात कर रहा हूं वैई देखो सम 3 आ रहे है सम 5 आ रहे है सम 9 आ रहे है इंसम 11 आ रहे है तो बैई obviously एक इक गैप में आ रहे है जिससे कि sum जो 7 बन जाए obviously 6 पर आना चाहिए आपका आवर वाला काटा जिससे कि 6 और 1 का summation है वो मेरा 7 बन करके निकल आए option C is the correct answer तो आपको अगेन पूरा printed solution मिल रहा होगा clarity मिल रही है तो एक जल्दी से analog पर भी question solve कर लेते हैं देखिए भाई यह आपको चार घड़ी का time दिया है पांच भी घड़ी में कितने बज रहे हैं यह आपको दिया इसमें भी दो category बन सकती है एक तो इनको as a combined unit मानू as a time मानू और time का logic drive करने की कोशिश करूँ दूसरा इसको मैं एक number series मान सकता हूं जिसमें आवर की एक अलग series होगी और minute की एक अलग series होगी है ना तो एक काम करता हूं पहले अलग-अलग मानता हूं इसा time मानूंगा थोड़ा सा tough पढ़ सकता है तो time वाला logic हम बाद में देखेंगे पहले हम directly इनको अलग-अलग series मानते हैं तो आवर में 1 आ difference है तो अगला चार का difference होना चाहिए से साब से आप 11 होना चाहिए कोई option match कर रहा है कि देखो यह option तो है 11 वाले तो maybe we are in the right direction अगर option match नहीं कर रहे होते तो हम वैसे भी color direction में हो जाते है चीक है तो इधर 11 बच करके कुछ minute होंगे अगर यह logic है अब minute के terms में अगर मैं बात कर छोड़ दिया है अगर आप ध्यान से देखोगे तो इन दौना में 11 का difference आ रहे है एना 50 बना 40 में 40 और 18 में मेरा 22 का difference और सर यह series decrease हो रही थी फिर एकदम से increase होगे अब क्या करें भाई अगर आप ध्यान से observe करो तो अगर मैं इन दौन में देखूं तो मेरा 33 का difference बन सकता है सर कैसे बन सकता है अगर मैं 45 में से सीधे 18 माइनस कर दूँगा तो 15 है यह 3 बचा 15 में से 8 7 बचा यह तो सर मेरा 27 के आसपास बन रहे है और यह तो decrease हो रहा था यह तो increase हो रहे अरे मेरे भाई आप यह समझो यह clock के timing से यह minutes हैं तो अगर मैं एक काम करता हूं अगर मैं एक क कोशिश करो 18 में से 13,33 minutes माइनस करने की कोशिश करो तो मैं 33 को क्या लिख सकता हूं 18 और 15 का summation लिख सकता हूं 18 और 15 गटाना है तो मैं पहले 18 मिन गटा देता हूं फिर 15 मिन गटा देता हूं तो अगर इसमें से 18 मिन गटाऊंगा तो यह 00 हो जाएगा 18分 गटाने के बद और तब इस में से मैं 15 मिनिट और घटाऊंगा तो बाई 00 में से 15 मिनिट घटाऊंगा 59 58 57 56 55 यह जाते जाते मेरा 45 बच जाएगा समझ पा रहे हैं क्या तो अगर टाइमिंग के हिसाब से अगर मैं टोटल 33 मिनिट्स रिड्यूस करूं तो अठारा के पास 17 16 15 14 13 12 00 तक गया 59 58 57 अब 45 में से 44 मिनिट गायब कर दूंगा तो अल्टिमेटली एक मिनिट बच जाएगा और 11 बच के एक मिनिट बनना चाहिए इस लॉजिक के हिसाब से और यस ऑप्शन ए हमारा मैच कर रहा है ऑप्शन ए इस दा करेक्ट तांसर टू दिस पर्टिकुलर कॉश्चन तो यहां प्रिंटेट सॉलिशन आपको आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है वैई एक बार देख लीजेगा और एक होमवक कॉश्चन अगी ने लॉफ पर है वैई एक बार देखिएगा चार क्लॉक्स दे रखी है आपको कॉश्चन मार की जगे मिनिट हैंड कहां पर पॉइंट करेगा इसका आवर एंड है मिनिट हैंड आपको बताना है विद्यारती करता भी है वैई कॉमेंट सेक्षन में आंसर चाहिए आपका मेरे कहल से क्लॉक पजल पर कम्प्रीट क्लारिटी आपको मिली होगी लास्ट केटिगरी पर मूफ करते हैं वर्ड पजल अगर आप वीडियो के आपके पास एक कांटा है जहां से आप दो पल्ले है उस कांटे के उन पर आपके पास कोई वेट नहीं है आपको सिक्के रख रख के एक्सपरिमेंट करना पड़ेगा और कितने अटेम्ट में मैं इस फेक कोईन को आइडेंटिफाय कर पाऊंगा यह आपसे पूचा गया है अब डिफरेंट डिफरेंट आर्गिमेंट्स हो सकते हैं कुछ लोग बोलते हैं कि बारा इडेंटिकल को आजा है यह वेइंग बैलेंस है मीरा एक साइड मैंने एच वन कोई भी कोईन रख दिया बाकी साइड पूरे ग्यारा बच्ची हुए कोईन रख दिये एक एक करके है ना अब भाई सब में वेट बराबर आएगा क्योंकि एक किसी केस में वेट जो है वो कम आजाएगा और हच फाइब्सिक्स हच सेविन हैच एट एच नाइन हैच टैन एच 11 एच 12 यह बारा मेरे टोटल कोईज निकल करके आने वाले है अब मेरे पता क्या डिफेक्टे देखने में एक जैसे कोईन है माले ता हूँ हैच 5 डिफेक्टे यह मुझे नहीं पता लेकिन रियालिटी है कि H5 Defected है अब मुझे प्रूफ करना है कि H5 मेरा Defected है तो मुझे नहीं पता कि H5 Defected है मैं निकाल सकता हूं कि H5 कैसे Defected आने वाला है आप ध्यान से देखिएगा मैं एक काम करता हूं इन 6 सिक्कों को को कंशाइप करतां है इन 6 सिक्कों को एक साट रख देता हूं मशीन के अब क्योंकि यह हलका था इससाइट का वेट कम आएगा इससाइट का जादा आएगा अब इससइट का तो मैं sure हो गया तो यानि यह सबके सब genuine coins है है ना क्योंकि यहां पर वजन जादा था वजन हलका है यानि इसी side है lighter coin यानि इन मैंसे कोई एक होने वाला है fake coin अब मेरे पास h1, h2, h3, h4, h5, h6 बचा है यह attempt 1 मेरा खतन हो गया attempt 2 में मैं क्या करूँगा h1, h2, h3 इनको रखूँगा left side में h4, h5, h6 इनको रखूँगा right side में ठीक है अब क्योंकि h5 यहां पर है यह वाला हलका निकलेगा यह भारी निकलेगा तो मैं समझ जाओँगा कि h4, h5, h6 इन तीनों में से कोई एक fake coin निकल के आने वाला है second attempt भी third attempt में क्या करूँगा मेरे पास ही weighing balance है h4, h5, h6 है मैं कोई भी 2 coin उठा करके डाल दूँगा मालो मैंने h4 यहां रखा और h5 यहां रखा अब यह हलका आएगा मैं समझ जाओँगा भाई h5 defected है या तो मैं क्या कर सकता हूँ मैंने h5 यहां रखा h6 यहां रखा यह हलका यहां तो आपने अंदर भी 3 करें अरे मैं तो example समझा रहा हूँ तीनों में से कोई भी 2 coin उठा करके रखड़ो एक left में राइट में आप identify कर पाओगे या कौन सा जो coin है वो मेरा fake है तो correct answer is 3 एक बार पूरा solution भी मैंने आप लिख दिया है बई एक बार पढ़ दीजेगा effort पसंद आया हो वीडियो पसंद आई हो तो भाई appreciate करिये comment section में बताइए हर topic पर हम वीडियो बनाने वाले हैं बाई तो subscribe करके bell icon दबा दिजे ताकि notification मिल जाए already कुछ videos हम release कर चुके है जा करके channel पर एक बार देख लीजेगा तो भाई जरूर comment करके appreciate करे thank you so much bye bye take care love you